हाँ तो किसान भाईयो आज हम तमाकू का अन्तिम एक्सप्रेग जो कर रहे हैं कि समय पूर गया है तीन महना हो गया है करीप तीन महना हो ही अब इसका कटने का समय आ गया है लेकिन फिर भी तमकू में एकस्प्रेय कर देते हैं अंतिम बार और इस बार जो है एक जाइम गॉल्ड दिये हैं जिसका नाम है धन जाइम गॉल्ड और यह जो है पत्ते को मोटफा करेगा और पत्ते का सारा ग्रोथ यह करेगा और इसे के साथ ने एक टी भी दे दिये है जो की धन जाइम गॉल्ड को कार्छंता बरहने में यह सायक होता है तो तेखे यहां तमकु जो है अब कटने वाला है लेकिन फिर भी थोड़ा सा समय बचा है 15-20 दिन तो इसका एक एक स्प्रेय हम कर देते हैं यह स्प्रेय जो हो रहा है पावर पलस एस्प्रेय मसीन से कर रहे हैं यह कि बहुत दूर तक टेक अप करता है और इसका पत्ते का मोटपा होई ही गया है लेकिन फिर भी इसका पत्ता जुका नहीं है इसलिए इस प्रेय कर रहे हैं बासी है और यह अपने रा जो एक स्प्रेय कर रहा है अकलेश रॉम जो कि देखे कितना बड़ियों से एक स्प्रेय कर रहा है और पहर को थम थम के जो कि पत्ता तूटे नहीं अब पत्ता में जड़ा ठोकर लगने से वा तूट भी सकता है और यह एक स्प्रेय जो है अब अंतीम बार है यह तमकू का खेती तीन मेहने का ही होता है और तीन मेहना में ही जितना आप मेहनत कर सकते हैं तो इसमें दो एक स्प्रेय पहले भी कर दिया है और इस बार यह लास्ट एक्स्प्रेय समझे इस तमकू में अब कटने का समय आ गया है जन लगाकर मजदूर लगाकर खेत में ही एक खलिहन बनाया जाता है और कुट्टी काटने वाला मसीन से तीन फारी का मसीन होता है जो की वह काफी महीन कुट्टी कर देता है उसी से कटा जाएगा और यहीं पर तिरपाल अगेरा वगेरा लेकर सुखाया जाता है और इसमें मौसम अगर ठीक रहा तो बहुत अच्छा है अगर मौसम गरबर हो गया तब तो तैयारी करने में भी काफी दिक्कत होगी क्योंकि बढ़सा का पानी अगर तैयारी माल में कुछ लग जाता है तो उसका रंग रूप और पावर सब घट जाता है तो हम यहीं कहेंगे किसान भाईयो कि तमाकू का खेती जो भी है वहां तैयारी करने के समय में मौसम देख के तैयारी करना चाहिए दर दिन पान दिन लेट भी हो जाए कोई बात नहीं लेकिन मौसम अगर ठीक नहीं रहा तो बहुत दिर्कत हो सकता है अब इस एकस्प्रे करने वाले मसीन में जो नोजल का काम कर रहा है वह देखे कितना अच्छा से वह बहुत दूर तक टेकप करता है कि तो हम तो